हेलो एवरीवन, आज डेट है सेकेंड ऑफ मार्च 2023 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है, आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि लेक ह्यूरोन को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इंफॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था साइलेंट वैली नेशनल पार्क को लेकर के। तो साइलेंट वैली नेशनल पार्क जो है वो हमारे इंडिया के सदर्न पार्ट में जो केरला स्टेट है वहाँ पर लोकेटेड है। ये जो साइलेंट वैली नेशनल पार्क है यहाँ पर एक बर्ड सर्वे कंडक्ट करवाया गया और इस बर्ड सर्वे में यहाँ पर 175 बर्ड स्पीसीज जो है वो देखने को मिली और इन 175 बर्ड स्पीसीज में 17 बर्ड स्पीसीज जो है वो यहाँ पर न्यू देखने को मिली। तो इस बर्ड सर्वे की वजह से ये जो नेशनल पार्क है इसकी लोकेशन न्यूज़ में बनी हुई थी। The Hindu को अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है the Hindu के फ्रंट पेज पर, और कल भी हमने डिस्कस किया था कि जी ट्वेंटी ग्रुप की प्रेजेंट, प्रेजेंटशिप जो है वो प्रेजेंट टाइम में इंडिया के पास में है और इस टाइम में इंडिया जो है वो अलग-अलग सेक्टर में अलग-अलग पॉइंट के ऊपर फोकस कर रहा है। और इसी दौरान जो है वो first anti corruption working group की मीटिंग जो है वो भी हुई गुरुग्राम में, और ये मीटिंग जो है प्रेजेंट टाइम में चल रही है हरियाणा में। और इसमें इंडिया डिस्कस कर रहा है कि प्रेजेंट टाइम में अगर हम डिस्कस करें तो इकोनॉमिक ऑफेंसेज जो है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। और इकोनॉमिक ऑफेंसेज में सबसे बड़ी गड़बड़ी ये है कि अगर कोई पर्सन जो है वो इस तरीके का घोटाला करता है, इस तरीके की इकोनॉमिक, अ, केसेज में इन्वॉल्व होता है और उसके बाद में वो उस कंट्री को छोड़ करके दूसरे कंट्री में चला जाता है, उस कंट्री के ज्यूरिडिक्शन से बाहर चला जाता है, तो उसके ऊपर क्लेम करना, उस केस को सॉल्व करना जो है वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो हमें फोकस क्या करना है कि इस तरीके के इकोनॉमिक ऑफेंसेज जो हैं वो टाइम के साथ में इंक्रीज ही होते जा रहे हैं और हर कंट्री जो है इसकी वजह से इफेक्ट हो रहा है। ओके, प्रेजेंट टाइम में अगर हम डिस्कस करें इंडिया में तो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है उन्होंने 180 बिलियन डॉलर की जो एसेट्स हैं उनको ट्रांसफ़र किया है और इसकी वजह से अगर हम डिस्कस करें तो बहुत सारे जो इंडिया के जो बैंक है वो इसकी वजह से इफ़ेक्ट हो रहे हैं, क्योंकि फ्रॉड किया जाता है, मनी को गलत तरीके से लोन के थ्रू या इस तरीके से थ्रू जो है वो बैंक से लिया जाता है और फिर इस तरीके के स्कैम करके वो जो इंडिविजुअल पर्सन है वो अदर कंट्रीज में चला जाता है।
ओके, प्रेजेंट टाइम में भी इस तरीके के कई केसेस जो है बड़े केसेस इंडिया में देखने को मिल रहे हैं। तो इस तरीके के इशू को सॉल्व करने के लिए इंडिया चाहता है कि एक ऐसा प्रोसीजर बने, सभी कंट्रीज में इस तरीके का डिस्कशन हो, इस तरीके के रूल्स एंड रेगुलेशन मिले कि अगर कोई इंडिविजुअल किसी कंट्री में इस तरीके का स्कैम करके दूसरे कंट्री में चला जाता है तो उसके ऊपर जो है वो अब्रोड में भी अच्छे से केस चल सके और इस इशू को सॉल्व किया जा सके। इसको लेकर के इंडिया ने 2018 में जो है वो इकोनॉमिक ऑफेंडर्स एक्ट जो है, जिसको हम फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर के नाम से भी जानते हैं, इस तरीके का एक्ट हम लेकर के आए थे ताकि, अ, an individual against whom a warrant of arrest in relation to scheduled offense has been issued by any court in India and who has left the country to avoid criminal prosecution or the FEO abroad refuses to return to face criminal prosecution. कि अगर कोई पर्सन जो है हमारे इंडिया को छोड़ करके दूसरे कंट्री में चला गया तो उस इश्यू को जो है वो हम सॉल्व कर पाए, इस तरीके का एक्ट जो है हम 2018 में ही ले आए थे। ओके, तो देखो ये जो first anti corruption working group जो हुआ है, ये मीटिंग जो हो रही है, इसको लेकर के कल हमने प्रद्युमन सर ने शॉर्ट वीडियो अपलोड किया है, तो इसको लेकर के जो भी बेसिक फैक्ट्स हैं, जो भी इसको लेकर के हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, वो सारे पॉइंट्स, वो सारे फैक्ट्स जो हैं वहाँ पर डिस्कस किए गए हैं। एक्सप्लेन्ड सीरीज के नाम से आ, वीडियो में अवेलेबल है एक प्लेलिस्ट, वहाँ जाकर के जो भी करंट में जो भी न्यूज़, अ, रहती है और जो भी इम्पोर्टेंट है हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, उनके शॉर्ट वीडियो जो है वो प्रद्युमन सर आपके लिए लाते हैं, तो आप जाकर के उनको व्यू कर सकते हो। ओके, तो कल इसका वीडियो भी अपलोड किया है, आप जाकर के इसको व्यू कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, हम डिस्कस करेंगे एडिटोरियल पेज पर, और यहाँ पर दो आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे। एक जो आर्टिकल है वो यहाँ पर देखिए कि देखो फरवरी 2023 को लेकर के इम्पोर्टेंट डाटा आए हैं कि अगर हम लास्ट फाइव डेकेड से कंपैरिजन करें या फिर यहाँ पर 1901 से कंपैरिजन किया गया है तो एवरेज मैक्सिमम टेम्परेचर जो है वो फरवरी का 29.5054 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया है। पहले जो है वो अगर हम बात करें फरवरी मंथ की तो फरवरी जो है इसको स्प्रिंग मंथ माना जाता था, मतलब एक तरीके से विंटर का ही, अ, विंटर का कम रेशियो जो है वो यहाँ पर देखने को मिलता था। टेम्परेचर थोड़ा सा हाइक होता था लेकिन थोड़ा सा विंटर जैसा सीजन जो है वो फरवरी में बना रहता था। लेकिन प्रेजेंट टाइम में अगर हम डिस्कस करें तो टेम्परेचर जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होने लग गया है। ओके, और अभी जो है वो हीट वेव्स को लेकर के भी फोरकास्टिंग की गई है कि इस साल अगर हम डिस्कस करें तो हीट वेव्स के जो केसेज है वो और ज़्यादा बढ़ सकते हैं। हीट वेव्स होता क्या है कि 45 डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर अगर एक लंबे टाइम तक टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा देखने को 45 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा एक्चुअल टेम्परेचर ज़्यादा हो एक लंबे टाइम तक, या फिर 4.5 डिग्री सेल्सियस तक का फ्लक्चुएशन देखने को मिले टेम्परेचर में, तो उसको आप हीट वेव काउंट कर सकते हो। तो हीट वेव के टाइम में अगर हम डिस्कस करें तो हमारे इंडिया का जो नर्दन, मतलब जो हमारा एक तरीके से most of the north east, eastern, central and north west India जो है are expected to post above normal temperature. मतलब इस बार ये देखा जा रहा है कि यहाँ पर जो है टेम्परेचर ज़्यादा हो सकता है। हीट वेव्स के जो इशू हैं वो हमारे कहाँ पर नहीं देखने को मिलते हैं, Jammu and Kashmir, Uttarakhand, Himachal Pradesh, Kerala and coastal Karnataka जो है वहाँ पर इस तरीके के जो टेम्परेचर है, हीट वेव जो है वो यहाँ पर नहीं देखने को मिलते हैं। ओके, तो हीट वेव्स हमने डिस्कस कर ही लिया। लैंसेट की एक रिपोर्ट अभी आई है, उसमें बताया गया है कि एक्सट्रीम हीट जो है उसकी वजह से 55% ज़्यादा लोगों की डेथ देखने को मिली है और साथ ही साथ में इसकी वजह से हीट वेव होता है, हीट वेव मतलब टेम्परेचर ज़्यादा होता है, तो इसकी वजह से जो वर्क जो होता है, जो लेबर लॉस है वो भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला है। इंडिया में 2021 में 167.2 बिलियन पोटेंशियल लेबर आवर्स का लॉस देखने को मिला हीट वेव्स की वजह से, टेम्परेचर ज़्यादा इंक्रीज होने की वजह से। तो यहाँ पर ये तो इम्पोर्टेंट डाटा है। अभी प्रेजेंट टाइम में क्या है कि देखो, अभी हमने डिस्कस किया कि टेम्परेचर इंक्रीज होने की वजह से लेबर लॉस देखने को मिल रहा है, लोगों की डेथ जो है वो ज़्यादा हो रही है, साथ ही साथ में प्रोडक्शन जो है, क्रॉप का प्रोडक्शन, क्योंकि अभी जो है फरवरी के टाइम में रबी क्रॉप जो है उसकी कटाई की जाती है, उसको कट किया जाता है, तो टेम्परेचर ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है फरवरी में, जिसकी वजह से जो मैच्योरिटी आनी चाहिए क्रॉप में वो अच्छे से नहीं आ पाती है, जिसकी वजह से क्रॉप प्रोडक्शन, स्पेसिफिक हम वीट की बात करें तो उसका प्रोडक्शन जो है वो टाइम के साथ में लॉस दिख रहा है। जैसे कि 2021-22 में जो है वो यहाँ पर देखो one six, one zero six point eight four million ton जो है वो 2021-22 में प्रोडक्शन देखने को मिला और 2020-21 में ये प्रोडक्शन था 109.59 मिलियन टन। ओके, तो ये सारा इशू किसकी वजह से हो रहा है? टेम्परेचर जल्दी जो है वो बढ़ रहा है और मैच्योरिटी जो है वो टाइम के साथ में नहीं आ पाती है, ग्रोथ फेज जो है वो इफेक्ट हो रहा है। ओके, दूसरा यहाँ पर बताया गया है कि लानिना की वजह से अगर हम 2-3 ईयर्स से डिस्कस करें तो इंडिया में रेनी सीजन जो है वो सही बना हुआ है, एवरेज से ज़्यादा ही रेन देखने को मिल रही है, लेकिन अल नीनो इफेक्ट की वजह से इस साल जो है वो इफेक्ट देखने को मिल सकता है और इंडिया में रेन सीजन जो है वो भी इफेक्ट हो सकता है। तो यहाँ पर राइटर जो है, आर्टिकल जो है उसका मेन कंक्लूजन ये है कि टाइम के साथ में क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट चेंज की वजह से टेम्परेचर इंक्रीज और टेम्परेचर इंक्रीज होने की वजह से बहुत सारे इशू। ओके, तो हमें क्या करना चाहिए कि जैसे हीट वेव्स हो गया, या फिर रेनफॉल कम होगी, तो इसका जो है वो हमारा फोरकास्टिंग सिस्टम जो है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल अच्छा होना चाहिए कि हम पहले ही जो है इसकी फोरकास्टिंग कर सके कि ये सारे इशू जो है वो देखने को मिलेंगे, तो उसके अकॉर्डिंग जो है वो हमारी स्ट्रेटजी हो, हमारे जो भी, जो भी हमारा प्रोसीजर हो वो उसके अकॉर्डिंग हम एस्टेब्लिश कर पाएँ। ओके, मेन पॉइंट तो ये। दूसरा ये है कि देखो हीट वेव्स बढ़ रहा है तो हमें फोरकास्टिंग इसका करना होगा, अलार्मिंग जो है वो हमें पहले से करनी होगी ताकि लोग जो है वो अपने आप को बचा सकें। ताकि इसके अलावा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में हमें ज़्यादा खर्चा करना होगा क्योंकि इस तरीके के इशू जो है वो टाइम के साथ में बढ़ेंगे और उसके अकॉर्डिंग जो है वो हम फोकस कर पाएँ। अभी हमने देखा कि क्रॉप का प्रोडक्शन भी टेम्परेचर इंक्रीज होने की वजह से इफेक्ट हो रहा है, तो हमें ऐसी सीड क्वालिटी डेवलप करनी होगी जो पहले ही मैच्योर हो सके और इरिगेशन सिस्टम इन सब के ऊपर हमें फोकस करना चाहिए। और जो फोरकास्टिंग अलार्मिंग जो सिस्टम है उसमें रूरल एरियाज में अभी भी अवेयरनेस नहीं है, तो वहाँ पर भी हमें अवेयरनेस क्रिएट करनी चाहिए ताकि इस तरीके के इश्यूज को जो है वो हम सोल्व कर पाए। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो है वो यहाँ पर अभी पंजाब में गवर्नर और वहाँ की जो गवर्नमेंट है उसके बीच में क्लैश देखने को मिला। जुडिशरी का इंटरवीन करने तक की यहाँ पर नौबत आ गई, लेकिन जुडिशरी के इंटरवीन के बिना ही वहाँ के गवर्नर ने वहाँ का बजट सेशन जो है वो स्टार्ट करने की अनुमति दे दी है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि गवर्नर ने क्या किया कि जब उनको बोला गया कि आप बजट सेशन जो है उसको स्टार्ट कीजिए, तो इसको लेकर के गवर्नर ने बोला कि पहले के उस क्वेश्चंस के आंसर दीजिए तभी जाकर के बजट सेशन स्टार्ट किया जाएगा। तो यहाँ पर दो आर्टिकल की बात की गई है कि देखो गवर्नर को की जो लिमिट है वो भी उनको ध्यान में रखनी चाहिए और इसके अलावा जो <clears throat> इलेक्टेड गवर्नमेंट की जो पावर है वो भी उनको ध्यान में होनी चाहिए, क्योंकि इलेक्टेड गवर्नमेंट से यहाँ पर अभी कुछ टाइम पहले पंजाब गवर्नमेंट ने कुछ स्कूल के प्रिंसिपल्स को सिंगापुर में ट्रेनिंग के लिए भेजने की कवायद की, तो वहाँ के गवर्नर ने इसको लेकर के पूछ लिया कि कुछ क्वेश्चंस कर लिए, तो इसमें वहाँ के सीएम ने आंसर दिया कि हम जो हैं वो सिर्फ जनता के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ना कि गवर्नर के लिए। ओके, तो यहाँ पर आर्टिकल 174 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, उसके बारे में आप बहुत अच्छे से जानते हैं, और गवर्नर को जो है वो हाउस को टाइम टू टाइम जो है वो समन करना होता है। 2016 के केस में नबम रेबिया जो केस है उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने, जुडिशरी ने, कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने ये बात क्लियर की थी कि governor can summon, prorogue and dissolve the house only on the aid and advice of the council of ministers. Okay, हालांकि जो है वो गवर्नर जो है इसके अलावा भी जो हाउस है उसको क्या कर सकता है, आ, <clears throat> समन कर सकता है, प्रोरोग कर सकता है, लेकिन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस जो है वो उनको ध्यान में रखनी चाहिए। तो ये ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन बोला गया है, जुडिशरी ने भी ये बात बोली है, तो इसको जो है वो गवर्नर को ध्यान में रखना चाहिए। दूसरा यहाँ पर जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है उन्होंने बोला है कि वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है, तो ऐसा नहीं है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 167 जो है वो बोलता है कि चीफ मिनिस्टर की ड्यूटी होती है कि स्टेट में कोई भी लेजिस्लेशन या कोई भी जो एडमिनिस्ट्रेशन है उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन अगर गवर्नर मांगता है तो ये देनी उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो देखो दोनों को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो अच्छे से निभानी चाहिए। और साथ ही साथ में यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए भी बोला गया है कि यूनियन गवर्नमेंट भी यहाँ पर जो है वो अच्छे से रिप्रेजेंट करे और जो भी इशू है अगर स्टेट गवर्नमेंट और गवर्नर के बीच में इशू देखने को मिलते हैं तो इनको सॉल्व करने की कोशिश जो है वो यूनियन गवर्नमेंट भी कर सकती है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है टेक्स्ट पेज पर। पहले हम एडिटोरियल पेज पर ही एक डिस्कस करेंगे। देखो यहाँ पर बताया गया है कि 2015 में एसडीजी गोल्स जो है उनको एक्सेप्ट किया गया। पहले जो मिलेनियम डेवलपमेंट गोल थे उनको यहाँ पर एलिमिनेट करके 2015 में लाए गए एसडीजी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, और टारगेट रखा गया कि 2030 तक हम इन टारगेट्स को अचीव करेंगे। अब इसमें 17 ऑफिशियल सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं और इसके थ्रू जो है वो 33 इंडिकेटर जो है यहाँ पर बनाए गए हैं। तो यहाँ पर देखो क्लियरली बोला गया है कि देखो इंडिया में अगर हम बात करें तो इंडिया जो है ये जो भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं इसमें से वीमेन ओरिएंटेड या वीमेन रिलेटेड जो भी डेवलपमेंट गोल्स हैं उनके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा है। जैसे कि आप डिस्कस करो कि वीमेन में एनीमिया की कंडीशन, इसके अलावा जो वीमेन प्रेग्नेंट है उनमें इशू देखने को मिल रहा है। यहाँ पर ये सारे इशू बताए गए हैं, स्टंटिंग, वेस्टिंग, ये सारे जो इशू हैं इनको टारगेट करते हुए इंडिया जो है 2030 का टारगेट है कि हम एसडीजी गोल्स को अचीव करें, लेकिन यहाँ पर जो इंडिकेटर है वो हमें शो कर रहे हैं कि इंडिया जो है इनको अचीव करने में काफ़ी लंबा टाइम लगाएगा। तो इसकी वजह से जो है ये माना जा रहा है कि इंडिया जो है वो एसडीजी गोल्स को 2030 तक अचीव नहीं कर पाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ पर देखिए, सॉरी, देखो यहाँ पर एस फोर हंड्रेड डिफेंस सिस्टम जो है उसके बारे में बोला गया है कि एस फोर हंड्रेड डिफेंस सिस्टम किसका है, तो ये डिफेंस सिस्टम है रशिया का, और इंडिया ने रशिया के साथ में ट्रीटी की थी 2018 में कि एस फोर हंड्रेड डिफेंस सिस्टम जो है वो आप हमें डिलीवर करोगे, लेकिन इसमें जो है वो डिलीवरी सिस्टम में काफ़ी ज़्यादा इशू देखने को मिले और अब ये बोला जा रहा है कि 2024 के स्टार्टिंग में ही ये जो डिलीवरी है एस फोर हंड्रेड डिफेंस सिस्टम की वो इंडिया को हो सकती है।
ओके, एक्सपेक्टेड किया जा रहा है। तो यहाँ पर ये डिलीवरी सिस्टम में इशू देखने को मिला, इसी के बारे में यहाँ पर बताया गया है कि अगर हम डिस्कस करें, अगर हम यहाँ पर डिस्कस करें कि प्रॉब्लम क्या देखने को मिली, तो इसमें कुछ इश्यू रहे, जैसे कि कार्टसा एक्ट, जैसे कि स्विफ्ट सिस्टम, सिस्टम को जो बैन किया गया इसके बारे में। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि what is CAATSA act, what is SWIFT system, जिसकी वजह से ये जो डिलीवरी है इंडिया को नहीं हो पाई S four hundred defence system की। तो कार्टसा एक्ट क्या है? कार्टसा एक्ट जो है वो 2017 में यूएस ने ये एक्ट बनाया था, ये लॉ बनाया था। और क्यों बनाया था? यूएस ने ये बोला कि अगर कोई कंट्री नॉर्थ कोरिया, रशिया और ईरान, इनके साथ में अगर अपने डीप रिलेशन रखेगा तो उन कंट्री को डीप पनिशमेंट जो है वो देखने को मिल सकता है। ओके, और इसके बेसिस पर, कार्टसा एक्ट के बेसिस पर जो है कुछ कंट्रीज के ऊपर यूएस ने सैंक्शन भी लगाए। तो आप कमेंट बॉक्स में बता दो वो वो कंट्रीज के नेम जिनके ऊपर सैंक्शन लगाए गई। अब यहाँ पर इंडिया ने 2018 में जो है वो क्या कर लिया, रशिया के साथ में हमने किया कि हमें जो है आपका डिफेंस सिस्टम चाहिए एस फोर हंड्रेड। ये जो S four hundred defence system है ये काफ़ी अच्छा सिस्टम है और surface to air missile system है। इसमें क्या हो सकता है, 400 किलोमीटर की डिस्टेंस तक जो है कोई भी एयर टारगेट, कोई भी एरियल टारगेट जैसे कि aircraft, unmanned air, aerial vehicle मतलब यूएई, बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल, ये 400 किलोमीटर की डिस्टेंस तक और 30 किलोमीटर की एल्टीट्यूड तक ये जो डिफेंस सिस्टम है वो टारगेट कर सकता है। और इंडिया ने इसके ऊपर फोकस किया कि हमारा जो बॉर्डर एरियाज है वो काफ़ी अच्छे से सिक्योर हो पाएगा। ओके, साथ ही साथ में ये जो डिफेंस सिस्टम है वो एक साथ में एक से ज़्यादा जो टारगेट्स हैं उनको भी टारगेट कर सकता है। मतलब ऐसा नहीं है कि एक टारगेट आ रहा है तो उसी को ये टारगेट करेगा। अगर एक साथ में बहुत सारे टारगेट जो है वो इंडिया को अगर टारगेट करते हुए कोई मिसाइल जो है छोड़ी गई तो एक साथ जो है इन सारे टारगेट को भी ये क्या कर सकता है, अटैक इन पर कर सकता है। अब देखो ये S four hundred defence system जो है वो यूएस का एक डिफेंस सिस्टम है जिसको बोलते हैं थार्ड। इस थार्ड सिस्टम से काफ़ी अच्छा है। तो कंट्रीज़ का क्या हुआ कि इस डिफेंस सिस्टम को अचीव करने के लिए, इसको अपने कंट्री में एस्टेब्लिश करने के लिए सभी कंट्रीज ने अपनी कोशिश स्टार्ट की। तो यूएस को लगा इसकी वजह से तो रशिया की तरफ जो है इन्फ्लुएंस जो है वो कंट्रीज़ का ज़्यादा इंक्रीज होगा, और यूएस जो है वो रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाना चाहता था, क्योंकि एक तो इन्होंने क्रीमिया को एनेक्स किया 2014 में, मतलब टाइम टू टाइम रशिया को के ऊपर क्लेम करता रहता है यूक्रेन के ऊपर रशिया जो है वो क्लेम करता रहता है। साथ ही साथ में जो यहाँ पर इलेक्शन हुए थे प्रेसिडेंट के, उसमें भी एक तरीके से मेडलिंग करने की कोशिश की थी रशिया ने। तो इन सारे पॉइंट्स के बेसिस पर रशिया पर रिस्ट्रिक्शन लगाने की कोशिश की यूएस ने। अब इंडिया ने बोल दिया कि भाई हमें दे दो। अब इंडिया को लगा कि हो सकता है कि हमारे ऊपर भी जो है वो सैंक्शंस लगा जाए कार्टसा एक्ट के थ्रू, ओके। लेकिन यूएस ने लास्ट ईयर जो है इस बात को क्लियर किया कि भाई कार्टसा एक्ट के थ्रू हम इंडिया के ऊपर क्या नहीं लगाएंगे, रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगाएंगे। इसका बेसिक रीजन पता है क्या है? इंडो पैसिफिक जो रीजन है ना, इंडो पैसिफिक रीजन आप समझ गए, हमारा इंडिया और यहाँ पर अरेबियन सी और ये सारा जो रीजन है, मतलब अफ्रीका का जो ईस्टर्न कोस्ट है वहाँ से लेकर के पैसिफिक ओशन का जो रीजन है वहाँ तक जो रीजन है उसको हम इंडो पैसिफिक रीजन जो बोलते हैं। तो इस एरिया में क्या हो रहा है कि चाइना अपनी जो डिपेंडेंस है, चाइना अपना डोमिनेंस जो है वो इंक्रीज कर रहा है। अब यूएस चाहता है कि चाइना को हम काउंटर करें, तो इंडिया जो है वो एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है यूएस की हेल्प करने के लिए, चाइना को काउंटर करने के लिए। तो इसीलिए यूएस जो है उन्होंने इंडिया के ऊपर जो है वो S four hundred defence system को लेने के लिए रिस्ट्रिक्शंस लगाने से मना कर दिया है, ताकि चाइना के ऊपर जब वो डोमिनेंस अपना क्रिएट करना चाहे या चाइना को काउंटर करना चाहे तो इंडिया इसमें सपोर्ट करे। ओके, तो यहाँ पर ये तो है कार्टसा। दूसरा वहां पर उस आर्टिकल में पॉइंट बोला गया है कि फिर देखो, फिर रशिया यूक्रेन लास्ट ईयर से स्टार्ट हो गया और फिर इसमें क्या हुआ कि स्विफ्ट सिस्टम जो है उसको कर दिया गया बंद। अब ये स्विफ्ट सिस्टम क्या है? स्विफ्ट सिस्टम ये है, आप इस तरीके से समझिए, मान लो आपको एक बैंक अकाउंट से एक बैंक से दूसरे बैंक में इंडिया में पैसे भेजने हैं, तो हम क्या करते हैं, आईएफएससी कोड जो है बैंक के वो हम लिखते हैं, ओके, और इसको फिल करते हैं, तभी जाकर के हम उसको भेज पाते हैं। ये आईएफएससी कोड क्या है कि उस ब्रांच के कुछ नंबर जो हैं वो जनरेट किए जाते हैं, एक तरीके से रिकॉग्निशन, उस बैंक को, उस ब्रांच को रिकॉग्निशन देने के लिए कुछ कोड जो है वो डिसाइड किए जाते हैं। इसी तरीके से स्विफ्ट सिस्टम भी क्या होता है, एक कोड सिस्टम होता है कि अगर आपको इंटरनेशनल लेवल पर पैसे भेजने हैं, मनी ट्रांसफ़र करना है, और क्योंकि इंटरनेशनल ट्रेड जो है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो इस तरीके का सिस्टम जो है वो 1973 में डेवलप किया गया कि एक कंट्री से दूसरे कंट्री में मनी भेजना है तो कुछ कोड जो है वो डिसाइड किए जाए, उन कोड को फिल किया जाए और फिर पैसे जो भेजा जाए तो इक्वल क्विकली जो है वो ट्रांसफर देखने को मिले। अब रशिया यूक्रेन वॉर जब लास्ट ईयर स्टार्ट हुआ तो स्विफ्ट सिस्टम जो रशिया को भी अवेलेबल करवा रखा था उसको बैन कर दिया गया। इसकी वजह से क्या हो रहा है कि अब आपको डॉलर में जो मनी आपको भेजना है, पैसे जो भेजने हैं रशिया को, वो काफ़ी ज़्यादा इशू क्रिएट होने लग गया। तो अब वहाँ पर रुपीज़ रुबेल सिस्टम जो है उसको अवेल करने की कोशिश की जा रही है और उसी सिस्टम के थ्रू जो है ये मनी ट्रांसफ़र किया जा रहा है। तो ये सारी हर्डल्स क्रिएट हुई स्विफ्ट सिस्टम और कार्ट्स एक्ट की वजह से, जिसकी वजह से ये S four hundred defence system जो है वो इंडिया को टाइम पर अवेल नहीं हो पाया। ओके, तो ये दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, आपको ध्यान में रखने हैं।
नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बोल दिया है कि हमारे इंडिया में अर्बनाइजेशन प्रोसीजर जो है वो काफ़ी अच्छे से एस्टेब्लिश हो रहा है। तो हमारे पास में दो तरीके की सिटीज है। एक सिटीज जो पहले से एस्टेब्लिश है लेकिन वो स्मार्ट सिटी नहीं है, तो उनको हम डेवलप करें स्मार्ट सिटी के रूप में, और कुछ ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट जो हैं वो भी हम एस्टेब्लिश करें। ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट क्या होता है, दो तरीके के प्रोजेक्ट होते हैं, ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट और, अ, brown field project. Green field project में होता है कि बिल्कुल जीरो से, मतलब पहले कुछ नहीं था, सब कुछ जीरो से स्टार्ट किया जा रहा है, मतलब कहीं पे आपने ज़मीन ली और एक नई सिटी बसा दी, ये हो गया ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट। और दूसरा होता है ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट, मतलब पहले से कुछ था वहाँ पे, उसी में इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डेवलप किया जा रहा है। ओके, सॉरी। तो देखो हमारी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, आप सभी को पता है कि इंडिया पाकिस्तान और इंडिया बांग्लादेश की जो बॉर्डर है उसको सिक्योर करने का काम करती है बीएसएफ। तो हमारे यहाँ पर पंजाब वाला जो रीजन है वहाँ पर ड्रोन जो है वो देखने को मिले हैं। तो इस तरीके के इशू जो हैं वो टाइम के साथ में बढ़ रहे हैं, मतलब टेक्नोलॉजी जैसे जैसे बढ़ रही है वैसे वैसे टेररिज्म के जो, अ, पॉइंट है वो भी अलग-अलग लेवल पर इंक्रीज होते जा रहे हैं। तो इनके अकॉर्डिंग जो है ड्रोन पॉलिसी अच्छे से होनी चाहिए, इन सबको कैसे रेगुलेट करना है इसको लेकर के इंडिया को अपनी strict rules and regulation apply करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है वो एंटी डिफेक्शन लॉ को लेकर के डिस्कशन चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में, और आप सभी को पता है कि टेंथ शेड्यूल में एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में बताया गया है और फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1985 के थ्रू इसको इंसर्ट किया गया था। और एंटी डिफेक्शन लॉ को लेकर के अभी महाराष्ट्र में जो शिवसेना में बाइफर्केशन देखने को मिला और एकनाथ शिंदे ग्रुप को जो इलेक्शन कमीशन ने बोल दिया है कि आप रियल शिवसेना को रिप्रेजेंट कर रहे हो, इसलिए सिंबल जो है और पार्टी का नेम जो है आपको दिया जाता है। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि भाई आप क्या कर रहे हो, अगर कोई पार्टी में स्प्लिट देखने को मिलता है, ओके, तो एंटी डिफेक्शन लॉ तो एप्लीकेबल होगा ही होगा, चाहे वो मेजोरिटी में छोड़ करके जाएं चाहे माइनॉरिटी में छोड़ करके जाएं। अब स्पीकर जो है वो उसके ऊपर डिसाइड करेगा। उसके बाद में भी अगर लगता है तो आप सभी को पता है कि 1992 में जो किहोतो केस हुआ था उसमें ये बात बोल दी गई थी कि स्पीकर का जो रिजल्ट है उसको भी जुडिशरी में ले जाया जा सकता है, मतलब जुडिशरी भी उसके ऊपर क्वेश्चन कर सकती है कि सही डिसीजन दिया है या नहीं दिया है किसने, स्पीकर ने। तो देखो जो एंटी डिफेक्शन लॉ है ओरिजिनल लॉ, उसमें तो, अ, स्पीकर को, अ, एक तरीके से सुप्रीम पावर दी गई है एंटी डिफेक्शन लॉ को डिस्कशन करने के लिए, लेकिन जुडिशरी ने फिर बाद में इसमें जुडिशियल रिव्यू को इंटरप्रिटेट किया है। ओके, तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया है कि भाई अगर किसी पार्टी में स्प्लिट हो रहा है, चाहे वो माइनॉरिटी में है मेजोरिटी में है, तो एंटी डिफेक्शन लॉ तो उसके ऊपर एप्लीकेबल होगा। आप उस पार्टी को छोड़ करके जो है वो अलग पार्टी बना रहे हो या फिर उसी को रिप्रेजेंट कर रहे हो तो ये एप्लीकेबल तो होगा ही होगा।
दूसरा यहाँ पर जो आर्टिकल है वो सुप्रीम कोर्ट में डिस्कशन चल रहा है election commissioner, chief election commissioner इनके अपॉइंटमेंट को लेकर के। लास्ट ईयर क्या हुआ, अरुण गोयल जो है उनको इलेक्शन कमिश्नर बना दिया गया। एक दिन में जो है उनका प्रोसीजर कंप्लीट हुआ, तो इसको लेकर के पिटीशन डाली गई। अब सुप्रीम कोर्ट इस बात के ऊपर फोकस कर रहा है कि कोलिजियम सिस्टम होना चाहिए जिसमें हमारे चीफ मिनिस्टर होने चाहिए, सीजीआई होने चाहिए, सॉरी हमारे प्राइम मिनिस्टर होने चाहिए, सीजीआई होने चाहिए, लीडर ऑफ अपोजिशन हो, एक कमेटी बने और उस कमेटी के रिकमेंडेशन के बेसिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो अपॉइंट हो। मतलब सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि देखो जिनको अपॉइंट किया गया अरुण गोयल, उनकी एप्लीकेबिलिटी, उनकी एलिजिबिलिटी के ऊपर हम क्वेश्चन नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो प्रोसीजर जो होना चाहिए अपॉइंटमेंट का, उस प्रोसीजर के ऊपर हम क्वेश्चन कर रहे हैं। नाइनटीन नाइंटी सिक्स, 1990 से 1996 के बीच में टी एस सेशन जो हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहे, उसके बाद में कोई भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो अपना टर्म कंप्लीट नहीं कर पाया है। तो हमें फोकस करना चाहिए कि एक प्रोसीजर हो और उसके थ्रू जो है वो इनका अपॉइंटमेंट होना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, तो देखो ऑस्ट्रेलिया के जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं वो इंडिया की विजिट पर हैं और उन्होंने डिसीजन लिया है कि गिफ्ट सिटी, गिफ्ट सिटी कहाँ पर एक तरीके से फाइनेंशियल सिटी के रूप में डेवलप किया जा रहा है गुजरात में, गांधीनगर और अहमदाबाद वाला जो रीजन है वहाँ पर। तो यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की दो यूनिवर्सिटी जो है एस्टेब्लिश होंगी। और देखो ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक इंडिया जो है वो अपने आप को डेवलप्ड कंट्रीज़ के रूप में एस्टेब्लिश करना चाहता है। तो एजुकेशन जितना ज़्यादा बढ़ेगा उतना ज़्यादा जो है वो हम अपने टारगेट को ईजिली अचीव कर पाएंगे। यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया को लेकर के कुछ डाटा है कि ऑस्ट्रेलिया में पहले जो है वो एजुकेशन लेवल काफ़ी कम था। अगर हम बात करें फिफ्टी ईयर्स पहले की तो वहाँ पर सिर्फ एटीन परसेंट चिल्ड्रन जो है वो ही वहाँ पर हाई स्कूल कंप्लीट कर पाते थे और अभी नाइन्टी परसेंट जो है वहाँ पर हाई स्कूल कंप्लीट कर पाते हैं। और अगर हम बात करें सिर्फ सात परसेंट जो है वो यहाँ पर यूनिवर्सिटी की डिग्री ले पाते थे, लेकिन प्रेजेंट टाइम में हर दो में से एक जो है, मतलब हर दूसरा बंदा जो है वो यूनिवर्सिटी की डिग्री कंप्लीट कर पा रहा है। ओके, तो यहाँ पर बताया गया है कि बहुत सारा चेंजेस जो है वो ऑस्ट्रेलिया में हुआ है और उसका बेसिक काम है एजुकेशन की वजह से ही। तो ये सारी चीज़ें हमें टारगेट करनी है। और ऑस्ट्रेलिया में बहुत सारे स्टूडेंट इंडिया से पढ़ने जाते हैं, तो अगर वहाँ की यूनिवर्सिटी अपना कैंपस जो है इंडिया में डेवलप करेंगी तो वो स्टूडेंट जो है वो इंडिया में ही अपनी स्टडी को कंप्लीट कर पाएंगे। तो इन सभी के ऊपर फोकस करते हुए टू ऑस्ट्रेलियन पब्लिक यूनिवर्सिटी जो है वो अपने कैंपस जो है वो गिफ्ट सिटी में एस्टेब्लिश करेंगी। ओके, तो ये आज का हमारा the Hindu newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.